हिंदी पिक्चरों में अक्सर देखा गया है कि विलेन कैसे ईमानदार जजेस को धमकाते हैं, कैसे उन्हें डराते हैं, कैसे कैसे हथकंडे अपनाते हैं अपना काम करवाने के लिए। इसीलिए तो सनी पाजी फ्रस्ट्रेटेड होकर कोर्ट में जाकर चिल्लाते हैं।
तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है।
लेकिन असल की जिंदगी में हम कोर्ट के जजमेंट पर ज्यादा सवाल नहीं उठा सकते हैं। जजमेंट की आलोचना जरूर कर सकते हैं, लेकिन जज ने किस परिस्थिति में जजमेंट दिया इस पर कोई सवाल नहीं। अगर सवाल किया तो सीधा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, हम्म, सीधा जेल। तो हमें यह मान के ही चलना होगा कि judiciary बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से बिना किसी दबाव के तहत काम करती है। judiciary और एग्जीक्यूटिव के बीच में एक ऊंची सी दीवार होती है जिसे ना कोई धमकी डरा सकती है और ना कोई कुर्सी का लोभ लुभा सकती है। लोअर कोर्ट से लेकर उच्च न्यायालय तक सारे फैसले सिर्फ कानून और संविधान को मद्देनजर रख के ही किए जाते हैं। लेकिन हाल ही में इस मुंगेरी लाल के हसीन सपने से हमें justice HP sandesh ने झटके से उठा दिया। karnataka high court के justice HP sandesh ने 11 जुलाई को वो काम कर दिया जिससे judiciary की दुनिया में तो भूकंप सा आ गया। जो बात लोग दबे जबान से करते थे वो उन्होंने खुले में कह दी। सिर्फ कही नहीं, उसे ऑफिशियल तरीके से कोर्ट रिकॉर्ड में दर्ज भी करवा दिया और पूरे देश को दिखा दिया कि कैसे हमारे जुडिशियल सिस्टम पर वार हो रहा है, कैसे जजेस के ऊपर प्रेशर बनाया जाता है। पिछले हफ्ते justice sandesh ने open कोर्ट में यह चौंका देने वाला बयान दिया कि एक दूसरे सिटिंग जज ने उन्हें चेतावनी और ट्रांसफर की धमकी दी क्योंकि वो कर्नाटका एंटी करप्शन ब्यूरो के खिलाफ काफी कड़ा रुख अपना रहे थे। ये ओरल ऑब्जर्वेशन सुन के एंटी करप्शन ब्यूरो ने भी लाल आंख दिखाई। वो आनन फानन में supreme court पहुंचे और एक स्पेशल लीव पिटिशन या एसएलपी दाखिल की और डिमांड किया गया कि justice sandesh के शब्द और फोर्थ जुलाई के ऑर्डर्स दोनों को supreme court खारिज कर दे। लेकिन justice HP sandesh तब भी अपने जगह से नहीं हिले। उन्होंने भी साफ कर दिया कि भैया जाना है supreme court जाओ, लेकिन कोर्ट को किसी भी तरीके से धमकाया नहीं जा सकता है। This amounts to interfering in the dispensation of justice. जब justice sandesh से सीनियर काउंसिल ने पूछा कि अच्छा ठीक है तो आप बताओ कौन से जज ने आपको धमकी दी, तो justice sandesh ने कहा कि वो किसी का नाम लेने की गलती नहीं करेंगे। हाँ भाई, सबको लोहिया बनने का शौक थोड़ा ही ना है। लेकिन उन्होंने कहा कि अगर उन पर इस बात पर शक किया जा रहा है तो वो इस धमकी को जो उन्हें मिली वो वो कोर्ट में ऑफिशियली रिकॉर्ड कराएंगे, दर्ज कराएंगे।
गौर से सुनिए, ये एक high court justice का कहना है, उन पर दबाव को लेकर। इससे हमारे जजेस के ऊपर कितना बोझ है, कितना प्रेशर है, वो साफ-साफ सामने आ जाता है। justice sandesh कहते हैं कि 29 जुलाई को वो ACB and anti corruption bureau के मैटर की सुनवाई कर रहे थे। एसीबी ने साफ-साफ अपना काम ठीक से नहीं किया था और असली गुनहगारों को सामने नहीं लाया जा रहा था, तथ्य सामने नहीं आ रहे थे। मैटर को 4 जुलाई के लिए स्थगित कर दिया गया क्योंकि जज खुश नहीं थे प्रोग्रेस से। 1 जुलाई को कोर्ट के chief justice का फेयरवेल था, उनके लिए एक आलिशान डिनर ऑर्गेनाइज किया गया। एक सिटिंग जज ने उनके बगल में आकर उनसे बोलने लगे, justice sandesh से बोलने लगे कि दिल्ली से उनके पास कॉल आया और justice sandesh के बारे में पूछताछ हो रही थी। justice sandesh कहते हैं कि मैंने साफ कर दिया कि मैं, मेरी किसी भी पार्टी के साथ कोई भी ताल्लुक नहीं है, ना वो जुड़े हैं किसी पार्टी के साथ। लेकिन तब भी उन्हें यह बोला गया, उन्हें यह चेतावनी दी गई कि जो एंटी करप्शन ब्यूरो के एडीजीपी हैं वो बहुत शक्तिशाली इंसान हैं और याद रखिए जजेस का तबादला भी हो सकता है। अब अगर आप सोच रहे हैं कि ये एक हाई कोर्ट के justice को जो धमकी मिल रही है, माने बड़ा हाई प्रोफाइल केस होगा ना, हाँ, तो अब गलत है एक्चुअली। चलो मैं ये बात मान भी सकता हूं कि अगर बात सत्ता पलटने की हो, सरकार बनने की हो, तो जज के ऊपर कहीं ना कहीं पॉलिटिकल प्रेशर आ सकता है, ऊपर से प्रेशर आ सकता है। लेकिन यहां justice Sandesh Bengaluru urban deputy commissioner's office के डेप्यूटी तहसीलदार पीएस महेश की बेल एप्लीकेशन की सुनवाई कर रहे थे। अब गौर से सुनिए, देखिए पोल कैसे खुलती है। हाँ, अगर सही सवाल पूछे जाए, अगर एक ऑनेस्ट जज हो तो बॉटम से टॉप तक कितना रॉट है, कितना सड़ा हुआ है सिस्टम, यह दिखाई देता है। डेप्यूटी तहसीलदार पीएस महेश ने यह स्टेटमेंट दिया कि 5 लाख की रिश्वत ली तो उन्होंने, लेकिन ली क्यों? क्योंकि Bengaluru urban deputy commissioner J Manjunath ने उन्हें कहा था यह रिश्वत लेने के लिए, एक फेवरेबल ऑर्डर पार करने के लिए, पारित करने के लिए ये पैसे उनसे लिए गए थे और उनका इंस्ट्रक्शन था। लेकिन जो एंटी करप्शन ब्यूरो का रिपोर्ट था, उसमें जो इंफॉर्मेशन रिपोर्ट थी, उसमें ये सीनियर अफसर का नाम ही नहीं आता है। 29 जून को कोर्ट ने एसीबी को कहा कि सारे केस रिकॉर्ड्स, सारे इन्वेस्टिगेशन पेपर्स कोर्ट के सामने पेश किए जाए, लेकिन एसीबी ने ऐसा नहीं किया। अंडरटेकिंग दिया, लेकिन इसके बावजूद भी बार-बार जो तथ्य हैं, फैक्ट्स हैं, वो कोर्ट के सामने नहीं ला रहे थे। तो justice sandesh ने भाई ऑब्वियसली पूछा कि एसीबी किसको बचाने की कोशिश कर रही है। मामले ने और भी तूल पकड़ा जब justice sandesh ने एंटी करप्शन ब्यूरो के टॉप अफसर एडीजीपी seemant kumar singh को लपेटे में लिया और सिंह के सर्विस रिकॉर्ड्स कोर्ट में मंगवाए। इसकी हिस्ट्री ज्योग्राफी लाई है कोर्ट में।
justice sandesh का कहना था कि एसीबी साफ-साफ इन्वेस्टिगेशंस की तह तक नहीं पहुंचना चाहती है। और justice sandesh यही नहीं रुके, उन्होंने राज्य सरकार को भी डायरेक्शंस दिया कि टेंटेड अफसर को एंटी करप्शन एजेंसी जैसे एसीबी जैसे एजेंसी में अपॉइंट ना किया जाए। फैक्ट यह भी है कि सिंह के खिलाफ सीबीआई ने छानबीन की थी 2009-2010 में इलीगल माइनिंग रैकेट में, जब वो सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस थे कर्नाटका के बेल्लारी डिस्ट्रिक्ट में। एसीबी के seemant kumar singh ने फिर supreme court में गुहार लगाई कि justice sandesh के रिमार्क्स को खारिज किया जाए, जहां उन्होंने एसीबी को एक कलेक्शन सेंटर बोला और सिंह को बोला टेंटेड अफसर। आज supreme court ने justice sandesh को रिक्वेस्ट किया है कि वो केस की हियरिंग अब दो दिन बाद करे, जिससे supreme court भी इस मैटर को स्टडी कर पाए और ये जो संगीन आरोप लगाए हैं, ये जो एडमिशन किया है कि उनके ऊपर प्रेशर आया है, उसको भी वो स्टडी कर पाए। अभी तो लगता नहीं है कि justice sandesh अपने शब्द वापस लेंगे, उल्टा उन्होंने अपने ओरल ऑब्जर्वेशंस को जो पहले दिए थे अब उसको कोर्ट में रिकॉर्ड भी करा दिया है, दर्ज भी करा दिया है। सही तरीके से तो इन आरोपों की पूरी तरीके से जांच होनी चाहिए, लेकिन जब भी कोई ऐसा इकलौता जज सिस्टम के खिलाफ खड़ा होता है उसका अंजाम अच्छा नहीं होता है। सत्य का साथ बहुत महंगा पड़ता है जी। ये बात for example justice H R Khanna को भी इमरजेंसी के दौरान समझना पड़ा, जब उन्होंने इंदिरा गांधी के खिलाफ अपनी आवाज उठाने की कोशिश की। इमरजेंसी के उस दौर में उन्होंने सत्य और संविधान का साथ दिया या कम से कम साथ देने की कोशिश की, इंदिरा गांधी के तलवे नहीं चाटे। justice खन्ना के बारे में हमने एक पूरा एपिसोड बनाया, बड़ा दिलचस्प एपिसोड है कि इमरजेंसी के दौरान हमारे Justices क्या कर रहे थे, देख लीजिएगा उसे। justice खन्ना के डिसेंटिंग जजमेंट के वजह से इंदिरा गांधी ने उन्हें तो कभी दिल से माफ नहीं किया और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कुर्सी उनके हाथ से निकल गई जब इंदिरा गांधी ने किसी और को नियुक्त कर दिया। सालों बाद आज एच आर खन्ना को हीरो माना जाता है, hero of the emergency, hero of the court. और उन Justices जिन्होंने इंदिरा गांधी की जी हजूरी की, आज उन्हें कोई नहीं पूछता है। आज justice sandesh ने तो अपना फर्ज निभा दिया। हमारी judiciary पर कितना प्रेशर है यह बात जनता के सामने ऑन रिकॉर्ड रख दी, यह अभी खुसफुस पुसफुस की बात नहीं है। लेकिन अफसोस यह है कि इससे ज्यादा कुछ चेंज नहीं होगा। अब देखिए ना, विपक्ष के नेता राहुल गांधी विदेश चले गए हैं फिर से। मीडिया प्राचीन काल की खुदाई कर रही है, उसी पर डिबेट करती रहेगी। जनता एक दूसरे को धर्म के नाम पर नोच खा रही है। तो कुछ ही दिनों बाद यह सनसनीखेज खुलासा, इस पर भी पर्दा पड़ जाएगा और हम अमृतकाल के तरफ फुल स्पीड पर बस प्रगति करते रहेंगे। लेकिन भूलिएगा मत, टाइम से टाइम ऐसे लोग भी आए हैं जो सत्य का साथ देते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन का साथ देते हैं, जो हमें आगाह करने की कोशिश करते हैं। लेकिन एच आर खन्ना की तरह 40 साल बाद ही हमें समझ में आएगा कि उन्होंने क्या काम करने की कोशिश की और देश के लिए क्या सेवा करने की कोशिश की।
नेता टाइप आधा काम मत करो। सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।